Everyone, welcome to our YouTube channel that is chauhanvideos in association with Unacademy, India's largest online learning platform. Uh, इस वीडियो में हम uh, पिछली वीडियो की तरह जैसे हमने पहले पढ़ा था कि हम मे, माइट और कैन, कुड का यूज़ किस तरीके से करते हैं, तो वैसे ही आज हम इसमें uh, आगे पढ़ेंगे कि SHOULD और MUST का यूज़ कैसे करेंगे। बहुत से स्टूडेंट को ये कन्फ्यूजन होती है कि हम SHOULD का यूज़ कहाँ पे करें और MUST का यूज़ कहाँ पे करें, तो उसी कन्फ्यूज़न को दूर करेंगे और देखेंगे। उससे पहले मैं बता दूं, अगर आप मुझे unacademy पे फॉलो करना चाहते हैं तो वहाँ पे आप स्पेशल क्लासेस प्रोवाइड की जाती हैं जो कि फ्री हैं सभी के लिए, एसएससी के लिए, तो आप मुझे unacademy पे फॉलो कर सकते हैं। और ये कोड है हमारा chauhanvideos, अगर आप unacademy से कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो इस कोड का यूज़ करेंगे, आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट दिया जाएगा सभी unacademy के सभी सब्सक्रिप्शंस पे, ठीक है। तो फिर जैसे कुछ मॉडल्स हैं यहाँ पे, जैसे कैन होता है, could, may, might, should, ought to, have, had to, dare, need. ये कुछ मॉडल्स होते हैं जिनका यूज़ करते हैं हम अपनी कॉन्वर्सेशंस में और ग्रामर में इनका यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ ये जो, अम, जो सेंड, जो बोल रहा होता है, जो एक्शन करता है, एक्शन में होता है, उसका मूड को यहाँ पे डिफाइन करता है मॉडल। तो किस तरीके से हम किस मॉडल का यूज़ कहाँ पे करना चाहिए वो ही हम इस वीडियो की सीरीज़ में देख रहे हैं। तो हमने कैन हमने कर लिया, कुड कर लिया, मे और माइट हम कर चुके हैं। अब हम बात करेंगे SHOULD और MUST की। तो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि मॉडल का यूज़ हमेशा permission, ability, possibility, promise, suggestion, advice, request, compulsion, wish, prayer, duty और ऑब्लिगेशन के लिए किया जाता है। तो हमने मे, माइट, कैन, कुड हम पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि SHOULD का यूज़ कहाँ पे करें। जैसे बहुत से स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन रहती है कि SHOULD का मतलब भी होता है चाहिए और MUST का मीनिंग भी हिंदी में होता है चाहिए, और यूज़ हम वहीं पे करते हैं जहाँ पे हमारा हिंदी में सेंस निकलता है चाहिए का, वहाँ पे यूज़ करते हैं हम SHOULD और MUST दोनों। लेकिन कंफ्यूजन ये है कि SHOULD का यूज़ कहाँ पे करें और MUST का यूज़ कहाँ पे करें। दोनों ही हमारे ड्यूटी ऑब्लिगेशन के लिए यूज़ किए जाते हैं। जहाँ पे भी हम कर्तव्य की बात करते हैं कि ये हमें करना चाहिए तो वहाँ पे हम यूज़ करते हैं SHOULD का या MUST का। तो अब उस कंफ्यूजन को क्लियर करेंगे और आगे देखेंगे। तो बात करते हैं SHOULD की। सबसे पहले हम बात करेंगे SHOULD की। तो जब हम बात करेंगे ड्यूटी या ऑब्लिगेशन की, जब हम अपने कर्तव्य की बात करेंगे तो वहाँ पे हम यूज़ करेंगे SHOULD की। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि हमारे पास ऑप्शन रहता है, मीन्स हमारे ऊपर किसी तरीके की कोई नेसेसिटी नहीं होती, कंपल्शन नहीं होता। तो जहाँ पे हम चीज़ को हमारे ऊपर होता है, हम उसको कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते, डिनाई कर सकते हैं, वहाँ पे हम यूज़ करते हैं SHOULD. लेकिन जहाँ पे हमारे ऊपर नेसेसिटी आ जाती है, कंपल्सन कंपल्शन आ जाता है कि ये चीज़ करनी हमारे लिए अनिवार्य है, जहाँ पे अनिवार्यता जैसी बात आ जाती है वहाँ पे हम यूज़ करते हैं MUST का। तो दोनों में आपको क्लियर समझ, ये कंफ्यूजन क्लियर हो गई होगी। दोनों का यूज़ होता है चाहिए के लिए, चाहिए सेंस के, सेंस के लिए, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि जहाँ पे हमारे पास ऑप्शन रहता है कि हम उस चीज़ के लिए उस चीज़ को करें या ना करें, वहाँ पे हम यूज़ कर सक यूज़ करते हैं SHOULD का। लेकिन जहाँ पे हमारे पास नेसेसिटी की बात आ जाती है कि हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होता और वो चीज़ कंपल्शन बन जाती है, हमें उस चीज़ को करना ही करना है, वहाँ पे हम यूज़ करते हैं MUST का। जैसे SHOULD का एग्जाम्पल देखते हैं कि I should be present there, मुझे वहाँ पे प्रेजेंट होना चाहिए, तो मुझे वहाँ पे प्रेजेंट होना चाहिए, मैं वहाँ पे प्रेजेंट रहूँ या ना रहूँ वो भी ऑप्शन है, लेकिन यहाँ पे एक बात कही गई है कि मुझे वहाँ पर प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज, जब हम पास्ट में किसी चीज की बात कर रहे होते हैं और फ्यूचर के बारे में बताते हैं, जैसे मैंने उससे I told him that I should go there, मैंने उससे कहा था, मैंने उससे बताया था कि मुझे वहां जाना चाहिए, तो मैंने ये बात पास्ट में कही थी, पास्ट में मैंने ये बात कही थी कि मुझे वहां जाना चाहिए, यानी पास्ट में मैंने किसी फ्यूचर की बात करी थी, फ्यूचर में किसी काम को करने की। तो जहाँ पे पास्ट में हम किसी फ्यूचर में एक्शन की बात करते हैं तो वहां पे भी हम यूज करते हैं SHOULD, ठीक। I told him that I should go there. उसके बाद जहाँ पे हमें पर्पस डिफाइन करना होता है, जहाँ पे पर्पस की बात आती है, कोई मोटिव वहाँ पे बताना होता है, वहाँ पे भी हम यूज करते हैं SHOULD का। जैसे एग्जाम्पल से समझेंगे, एग्जाम्पल लिखा है कि study carefully lest you should fail. ध्यान से आपको ध्यानपूर्वक अपनी पढ़ाई करनी चाहिए कि कहीं आप फेल ना हो जाओ, आपको इस तरीके से पढ़ना चाहिए कि आप फेल ना हो जाओ। तो जहाँ पे पर्पस की बात आई तो वहाँ पे आपने SHOULD use किया। और एक चीज ये भी ध्यान रखेंगे कि लेस्ट के साथ जहाँ पे भी आपको ये वर्ड दिखेगा लेस्ट, तो लेस्ट के साथ हमेशा हम SHOULD का यूज करते हैं। ये भी एक यहाँ पे बात है, तो ये इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है। दूसरी चीज जहाँ पे बात होती है कंडीशन की, कंडीशन की बात होती है तो should is used in the sense if, ठीक है, जहाँ पे कंडीशन किसी की इफ की सेंस आता है, यानी यदि का सेंस आता है, वहां पे भी हम SHOULD का यूज करते हैं। जैसे should you work hard you will get success, यानी आप कठिन मेहनत, कठिन परिश्रम करो यदि आप सक्सेसफुल होना चाहते हो तो, ठीक है। तो जहां पे भी सेंस आता है यदि का, तो वहां पे भी हम यूज करते हैं SHOULD.
ठीक है? उसके बाद अगर हम शुड के साथ हैव लगा देते हैं तो वो क्या फॉर्म, वो किस फॉर्म में बनता है? वो फॉर्म एक्सप्रेस करती है ऑब्लिगेशन इन द पास्ट. अतीत में किसी ऑब्लिगेशन को दर्शाने के लिए हम शुड के साथ हैव का यूज करते हैं। एग्जाम्पल तो समझेंगे, he should have left a message, उसको एक मैसेज छोड़ के जाना चाहिए था या उसको एक मैसेज देना चाहिए था। तो यहाँ पे बात हो रही है कि पास्ट में ऑब्लिगेशन की, यानी अतीत में, यानी जो पहले बीत चुका है वहाँ पे उस कंडीशन की बात हो रही है कि वहाँ पे उसको ये काम करना चाहिए था, वो ओब्लाइज्ड था ये काम करने के लिए। तो इसलिए जहाँ पे इस तरीके की कंडीशन होती है वहाँ पे हम शुड के साथ हैव यूज करते हैं और वर्ब की थर्ड फॉर्म का यहाँ पे यूज किया जाता है। ठीक है, तो ये हमने एग्जाम्पल से इसको समझा। उसके बाद हम must को समझेंगे कि must का जो हिंदी सेंस जाता है वो भी चाहिए में ही आता है। यानी जब हम हिंदी में किसी आ, हिंदी में जब हम बोलते हैं कि हमें ये चीज़ चाहिए, हमें यह करना चाहिए, तो जहाँ पे सेंस निकलता है चाहिए का, वहाँ पे वहाँ पे हम must use करते हैं। तो शुड और must में ये डिफरेंस है कि ये आ जाती है नेसेसिटी के लिए, ठीक है, जहाँ पे अनिवार्यता कंपल्शन की बात आ जाती है वहाँ पे हम यूज करते हैं must. एग्जाम्पल से समझेंगे, you must follow the traffic rules. यहाँ पे आप you should नहीं कर सकते कि ट्रैफिक रूल्स आपको फॉलो करने चाहिए, तो यहाँ पे आप शुड का यूज नहीं कर सकते। मीन्स आपके पास ऑप्शन नहीं है कि आप ट्रैफिक रूल्स फॉलो करें ना करें, आपको ट्रैफिक रूल्स फॉलो करने ही हैं। तो इसलिए यहाँ पे हम यूज करते हैं must का, you must follow the traffic rules. ठीक, उसके बाद यहाँ पे जहाँ पे ऑर्डर की बात आती है, जब हम किसी को आदेश देते हैं तो वहां पे भी हम यूज करते हैं must का। You must not leave now, आप अभी नहीं जा सकते। ठीक है, तो जहां पे भी हम किसी को ऑर्डर देते हैं तो वहां पे हम यूज करते हैं must. उसके बाद जहां पे स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी की बात आती है, ठीक है, तो वहां पे मे का मे की जगह हम must का यूज कर सकते हैं। ठीक है, जहाँ पे भी हम स्ट्रॉन्ग, जैसे पहले बताया था मैंने कि स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी के लिए हम मे का यूज़ करते हैं और लेस पॉसिबिलिटी के लिए हम माइट का यूज़ करते हैं। तो, तो उसी तरीके से जहाँ पे भी स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी हो, होती है वहाँ पे हम मे की जगह must का यूज़ भी कर सकते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल से समझेंगे कि it is twelve P M the teacher must be in the class. अभी बारह बज रहे हैं तो टीचर को इस वक्त क्लास में होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या है, ये स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी को शो कर रहा है, तो स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी को शो कर रहा है, तो इसलिए हमने यहाँ पे मे की जगह must का यूज़ किया। उसके बाद अगर हमें डिटर्मिनेशन शो करना होता है, यानी किसी का दृढ़ निश्चय अगर हमें शो करना होता है, तो उसके लिए भी हम must का यूज़ करते हैं। डिटर्मिनेशन के जैसे एग्जाम्पल से इसको समझेंगे कि I must do this task, मुझे ये काम करना ही चाहिए। ये उसका एक स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन है जिसको रिप्रेजेंट करने के लिए हमने यहाँ पे यूज़ किया है must. ठीक है, उसके बाद अगर हमें किसी डिडक्शन या इन्फेरेंस पे जाना होता है तो वहाँ पे भी हम यूज़ करते हैं must का। यानी किसी के किसी किसी के एक चीज़ को देख के हम दूसरी चीज़ का जब आकलन लगाते हैं तो वहाँ पे भी हम यूज़ करते हैं must. जैसे एग्जाम्पल से समझेंगे, यहाँ पे लिखा है he has a big car, he must be rich. उसके पास एक बहुत बड़ी कार है, तो हमने सिर्फ उसकी कार देखी कि उसके पास एक बड़ी कार है, तो हमने ये अपने मन में इन्फेरेंस किया कि he must be rich, वह अवश्य ही अमीर आदमी होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम जब किसी चीज़ को एज्यूम करते हैं उसकी किसी चीज़ के आधार पे, तो वहाँ पे भी हम must का यूज़ करते हैं। ठीक है, एक, एक, एक और एग्जाम्पल से इसको समझेंगे। सेकेंड एग्जाम्पल कहता है कि she reads a lot, she must be nerd. वह बहुत ज़्यादा पढ़ती है। अब बहुत ज़्यादा पढ़ती है तो इससे हमने ये आकलन लगाया कि वह ज़रूर ही एक किताबी कीड़ा होगी। तो यहाँ पे हमने इन दोनों सेंटेंसेस से पता चला कि हम जब किसी चीज़ को एज्यूम करते हैं किसी पहली चीज़ के आधार पे, तो वहाँ पे भी हम किसका यूज़ करते हैं, must का। ठीक है, अब must के साथ भी हैव का यूज़ हम कब कर सकते हैं, तो this form is used for a past action और situation indicating non performance of action. Past हमारे यानी अतीत में ऐसे एक्शन की और सिचुएशन की जो होना चाहिए था लेकिन नहीं हुआ, तो उस तरीके के एक्शन को जब हमें रिप्रेजेंट करना होता है तो हम वहाँ पे must के साथ हैव का यूज़ करते हैं और वर्ब की यूज़ करते हैं हम हमेशा थर्ड फॉर्म। ठीक है, जैसे एग्जाम्पल से समझेंगे कि you must have followed traffic rules, तुम्हें ट्रैफिक रूल फॉलो करना चाहिए था, यानी ये काम होना चाहिए था लेकिन ये काम नहीं हुआ। तो पास्ट का वो एक्शन जो होना चाहिए था लेकिन नहीं हो पाया, तो उसे रिप्रेजेंट करने के लिए हम must के साथ हैव का यूज़ करते हैं और वर्ब की हम हमेशा थर्ड फॉर्म का यूज़ करेंगे। तो ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट वीडियो में हम ऑट टू के बारे में समझेंगे कि ऑट टू का यूज़ हम कहाँ कहाँ करते हैं और उसके एक्चुअल यूजेस के बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे, साथ ही साथ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। Thank you. Hi everyone, welcome to our YouTube channel that is chauhanvideos in association with Unacademy, India's largest online learning platform. इस वीडियो में हम एक इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। वीडियो की स्टार्ट करते हैं उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप मुझे unacademy पे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे unacademy पे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे आपको एसएससी की free classes, special classes provide की जाती हैं जो कि सभी के लिए एक्सेसिबल हैं और सभी के लिए फ्री हैं, यानी आपको उसके लिए कोई चार्ज नहीं पे करना होता है।
और आपको एसएससी की वहाँ पे फ्री क्लासेस प्रोवाइड कराई जाती हैं। ये मेरी प्रोफाइल है अनअकैडमी पे, आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप अनअकैडमी प्लस से कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो ये कोड है हमारा chauhanvideos, कोड एप्लीकेबल है सभी तरह के कोर्सेज के लिए। कोड को अप्लाई करेंगे तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट दिया जाएगा सभी सब्सक्रिप्शंस पे। तो वीडियो के स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में एक इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। एसएससी में कुछ एग्जाम्स ऐसे होते हैं जिनके टीयर टू या टीयर थ्री में डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है। डिस्क्रिप्टिव यानी कि पेन और पेपर का यूज़ किया जाता है और आपको उसमें like essay writing, letter writing, precise short story, इस तरह के क्वेश्चंस उसमें आते हैं जिसमें आपको लिखना होता है। तो एसएससी के इन सभी एग्जाम्स के प्रिपरेशन के लिए जितने भी हॉट करंट टॉपिक्स हैं, जैसे एसे अगर आपको लिखने के लिए आता है तो एसे में किस तरीके के टॉपिक्स आते हैं वो सब, लेटर अगर लिखने को आता है तो लेटर के क्या टॉपिक्स रहेंगे। तो डिस्क्रिप्टिव एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए एक बैच स्टार्ट करवाया जा रहा है जो पाँच अक्टूबर दो हज़ार बीस से स्टार्ट होगा। तो जिसने भी अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन ले रखा है वो इस बैच में खुद को एनरोल कर सकते हैं, और अगर अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं ले रखा है तो अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन लेंगे और इस बैच में खुद को एनरोल करेंगे अपनी प्रिपरेशन के लिए। तो इस बैच की खास बात यह है कि इसमें जो टॉप एडुकेटर्स हैं वो आपको प्रिपेयर करवाएंगे। बैच की जो टाइमिंग रहेगी, आ, हर सब्जेक्ट के लिए एक पर्टिकुलर डेडिकेटेड टाइमिंग फिक्स की गई है, किस सब्जेक्ट के लिए कौन सा बैच अलॉट किया जाएगा ये आपको एनरोल होने के बाद उसमें कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे दी जाएगी। सिलेबस की जो स्टार्टिंग होगी बिल्कुल फाउंडेशन से होगी, साथ ही साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स भी आपको सॉल्व करवाए जाएंगे, यानी पिछले कुछ सालों में जितने ऐसे या लेटर से रिलेटेड जो भी टॉपिक्स उसमें होंगे वो सब आपको यहाँ पे करवाए जाएंगे। वीकली क्विज आपसे करवाया जाएगा, साथ ही साथ इसमें time to time mega quiz भी होते हैं। तो इसमें जो एडुकेटर्स हैं जो आपको इस बैच में पढ़ाएंगे वो हैं अंतरा भुयान, सांभवी पांडे एंड कृति सिंह। ये तीन एडुकेटर्स हैं जो इस बैच में आपको पढ़ाएंगे। बैच की टाइमिंग याद रखेंगे, बैच हमारा पाँच अक्टूबर से स्टार्ट होने जा रहा है, तो उसमें सभी आप अपने आप को एनरोल करवाएंगे और एसएससी की बेटर प्रिपरेशन के लिए, एसएससी की अच्छी प्रिपरेशन के लिए आप उस बैच में खुद को एनरोल करेंगे। तो अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। आप इसमें अनलिमिटेड आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं जो आप कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं। अगर किसी केस में अगर आपकी कोई किसी दिन आपकी लाइव क्लास छूट जाती है तो उसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप उसका रिकॉर्डेड वर्जन unacademy प्लेटफॉर्म पे आपको उसका रिकॉर्डेड वर्जन मिल जाएगा, आप वहां से उस क्लास को फिर से एक्सेस कर सकते हैं। इसमें आपको।
इंडिया के टॉप एडुकेटर्स होते हैं जो वो पढ़ाते हैं, उनके द्वारा आपको क्लास दी जाती हैं। कंप्लीट प्रिपरेशन करवाई जाती है, ज़ीरो से स्टार्ट होती है प्रिपरेशन और एडवांस लेवल तक प्रिपरेशन जाती है। कंप्लीट इसमें आपको गाइडेंस प्रोवाइड कराई जाती है। आपकी परफॉर्मेंस, आपकी प्रिपरेशन किस ट्रैक पे चल रही है, इसका ये ट्रैक करने के लिए भी यहाँ पे आपको टाइम टू टाइम क्विजेस करवाए जाते हैं, साथ ही साथ आपको टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड कराई जाती हैं। पीडीएफ फॉर्मेट में आपको नोट्स प्रोवाइड कराए जाते हैं जो आपके टाइम को सेव करते हैं। प्रॉपर गाइडेंस मिलेगी इसमें, ठीक है। तो इसमें आपको करना सिर्फ इतना है कि एक स्पेशल कोड है इस सब्सक्रिप्शन में जो आपको इसमें एंटर करना है। स्पेशल कोड मैंने आपको बताया chauhanvideos, वो हमारा स्पेशल कोड है, वो आप इसमें एंटर करेंगे और आपकी फीस में इसमें डिस्काउंट हो जाएगा। जैसे सिक्स मंथ्स की अगर हम एक साल की फीस की बात करें तो वो है छः हज़ार रुपये। सिक्स मंथ्स की फ़ीस है फोर्टी एट हंड्रेड और ट्वेल्व मंथ्स की फ़ीस, एक साल की जो फीस है वो है छः हज़ार रुपये। अगर आप इसमें chauhanvideos कोड का यूज़ करेंगे तो फीस आपकी हो जाएगी चौवन सौ रुपये। तो इस बैच के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, आप इसको जल्द से जल्द एनरोल करें। सिक्स मंथ्स के सब्सक्रिप्शन में आपको थर्टी थ्री परसेंट का ऑफ मिलेगा, ट्वेल्व मंथ्स के सब्सक्रिप्शन में फिफ्टी एट परसेंट का ऑफ मिलेगा, ट्वेंटी फोर मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेंगे अगर तो उसमें सेवेंटी फाइव परसेंट का आपको ऑफ दिया जाएगा। तो आपको अलग-अलग बैच में एनरोल नहीं होना है, अलग-अलग कोर्स सब्सक्राइब नहीं करना है, एक सिंगल सब्सक्रिप्शन लेना है और आपको सभी बैचेस में एनरोल होने का मौका मिलेगा। तो कोड आप ध्यान रखेंगे, कोड है chauhanvideos, इस कोड का यूज़ करना है आपको सब्सक्रिप्शन लेते वक्त और आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा unacademy के सभी प्लस कोर्सेज में। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, साथ ही साथ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे ताकि हम बहुत जल्द एक लाख सब्सक्राइबर को क्रॉस कर सकें। Thank you so much.